और एक बार फिर से हम आपको Jodhpur लेकर चलते हैं, जहां मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पहुंचे हैं और मुख्यमंत्री संबोधित करें।
स्वच्छ भारत, हरित भारत। हम यह प्रण लेते हैं कि,
Keep your right hand on your heart. Students, keep your right hand on your heart and repeat the oath after the guest.
मैं पुनः रिपीट कर रहा हूँ, हम यह प्रण लेते हैं कि हम अपनी धरोहर की सुरक्षा करेंगे, हम जल को व्यर्थ होने से बचाएंगे, हम वृक्षारोपण करके उसकी देखभाल व सुरक्षा करेंगे, हम प्लास्टिक का सीमित उपयोग करके पर्यावरण की रक्षा करेंगे, हम ऊर्जा संसाधनों का सदुपयोग करेंगे, हम अपने भारत देश को स्वच्छ और हरित भारत बनाएंगे। धन्यवाद, बधाई आप सबको एक साथ।
धन्यवाद सर।
हमारे यहाँ उपस्थित Rotary district governor Harish Gaur साहब, director central academy school Ankur Mishra ji, Rotary club mid town के अध्यक्ष पुनीत राव साहब, दीपक गहलोत जी, हमारे उपस्थित पूर्व सांसद बद्दी जाखड़ साहब, विधायिका बहन मनीषा पवार, महेंद्र विश्नोई विधायक लूणी, सीताराम जी विश्नोई एमएलए लोहावट, हीरालाल मेघवाल एमएलए बिलाड़ा, महेंद्र चौधरी जी विधानसभा के उप मुख्य सचेतक, हमारे महापौर साहब घनश्याम ओझा जी, पूर्व जीडीए के अध्यक्ष राजेंद्र सोलंकी जी, पूर्व महापौर रामेश दाधीच जी, बाल संरक्षण की आयोग अध्यक्षा संगीता बेनीवाल जी, प्रोफेसर अयूब खान साहब, सुनील परिहार जी, उमेश सिंह जी, हनुमान खांगटा जी, रमेश बारणा जी, राम सिंह जी सांझ साहब, तमाम यहाँ उपस्थित रोटरी क्लब मिड टाउन के पदाधिकारीगण, सदस्यगण, भाई और बहनों, नौजवान साथियों, एक यूनिक प्रोग्राम के अवसर पर मुझे भी आने का सौभाग्य मिला। रोटरी क्लब मिड टाउन के अध्यक्ष जी ने, तमाम साथियों ने जिस रूप में यहाँ पर हमारे पूज्य बापू महात्मा गांधी की वेशभूषा के अंदर बच्चों को जो यहाँ लाने का कष्ट किया, 6000 का अंदाज था और मुझे बताया गया कि 8000 से ज़्यादा गांधी की वेशभूषा में हमारे सामने लोग बच्चे खड़े हैं। ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है। इसके लिए मैं रोटरी क्लब मिड टाउन को बधाई देता हूँ। आपने एक अच्छा प्रयास किया है। महात्मा गांधी के बारे में हम सब जानते हैं किस प्रकार उन्होंने सत्य के मार्ग पर चलकर, अहिंसा के रास्ते पर चल कर के हमारे मुल्क को जो आज़ाद करवाया वो भी बेमिसाल है। दुनिया के लोगों को यकीन नहीं था कि बिना खून खराबे के कोई मुल्क आज़ाद हो सकता है। वो करिश्मा उन्होंने किया। इसलिए आज महात्मा गांधी हमारे बीच नहीं हैं। कुछ लोगों ने जिनका विश्वास हिंसा में था, उन्होंने महात्मा गांधी की हत्या कर दी। पर महात्मा गांधी के विचार, उनका संदेश, उनका सोच आज भी हमारे बीच में है और वो रेलेवेंस भी है। आज जो दुनिया में, देश में हम देखते हैं कि माहौल भय का है, आक्रोश का है, हिंसा का है और शांति का है। ऐसे माहौल में महात्मा गांधी का रास्ता ही रास्ता बचा है जो अमन और चैन कायम कर सकता है, सत्य पे चलने की प्रेरणा दे सकता है और अहिंसा को अपनाने के लिए भावना पैदा कर सकता है, क्योंकि हिंसा का जवाब हिंसा कभी हो नहीं सकता। महात्मा गांधी ने कहा था, हिंसा का जवाब हिंसा होगा तो कोई नहीं बचेगा। इसलिए उन्होंने एग्जाम्पल भी दिया था कि अगर एक आंख के बदले दुश्मनी में आप एक आंख को ख़त्म करने का प्रयास करोगे तो पूरा विश्व अंधा हो जाएगा। उससे अंदाज कर सकते हो कि कितने ऊंच विचार उनके थे। उनका जीवन ही उनका संदेश है। मैं आप सब को आह्वान करना चाहूँगा, कम से कम ज़िंदगी में एक बार सत्य के प्रयोग, जो महात्मा गांधी की जीवनी है, उसका पढ़ लेंगे तो आप अपने व्यक्तित्व में निखार पाएंगे, बदलाव पाएंगे, आपका जीवन सफल होगा, एक मैसेज आएगा समाज के अंदर और समाज में भाईचारा, प्रेम भाव कायम होगा, जिसकी आज सबसे बड़ी आवश्यकता है। मेरा उन साथियों से भी कहना चाहूँगा जो महात्मा गांधी का नाम अब लेने लगे हैं लंबे अरसे के बाद। पहले वो पहचान नहीं पाते कि महात्मा गांधी की सोच क्या है। मैं कहना चाहूँगा, महात्मा गांधी को अगर अपनाना है तो दिल से व दिमाग से अपनाओ, खाली जुबान से मत अपनाओ। खाली कहोगे जुबान से उसका लाभ नहीं मिलेगा, ना खुद को मिलेगा, ना समाज को मिलेगा, ना देश को मिलेगा, ना प्रदेश को मिलेगा। हम सबको मिलके महात्मा गांधी के संदेश को आत्मसात करना है। उनके अभी आप प्ले देख रहे थे बच्चों का, वो भी संदेश दे रहा था। तो इस प्रकार से आप अभी यहाँ सब मौजूद हैं। महात्मा गांधी के जो भजन थे उनके एक एक शब्द जो है वो संदेश देने वाले हैं जो अभी आप गुनगुनाएंगे। इसलिए इस मुबारक मौके पर मुझे याद किया, इसके लिए मैं रोटरी क्लब मिड टाउन का आभारी हूँ। मुझे आने का अवसर मिला, मुझे अच्छा लगा है। और राजस्थान गवर्नमेंट ने भी एक साल 150वीं जयंती चल रही है, 2 अक्टूबर तक का प्रोग्राम था। हमने तय किया पिछला वर्ष जो गया है उसमें अधिकांश समय चुनाव में चला गया, चाहे वो लोकसभा के थे चाहे विधानसभाओं के थे। हमने तय किया कि राजस्थान में राजस्थान गवर्नमेंट 150 वर्ष की जयंती को और राजीव गांधी जिनको भारत रत्न मिला था, प्रधानमंत्री थे नौजवान, उनकी 75वीं जयंती चल रही है। हमने तय किया कि सरकारी प्रोग्राम के माध्यम से जो राजीव गांधी का सपना था 21st century में ले आने का देश को, आज कंप्यूटर है, मोबाइल फ़ोन आ गए हैं, इंटरनेट की सेवाएं हैं, हम उनको भी याद करते हैं। तय किया है पूरे साल भर तक महात्मा गांधी का 150 वर्ष और राजीव गांधी का 75th year जयंती सरकार मनाएगी। मैं आह्वान करूंगा तमाम स्वयंसेवी संस्थाओं को, सर्विस क्लब्स को एक अवसर दो पूरे राजस्थान के नौजवानों को, छात्रों को, गांव गरीब को, आम इंसान को, कि जो हमें संदेश मिलते हैं महात्मा गांधी के, उनको हम आत्मसात करने के लिए प्रेरित करें उनको, जिससे कि आने वाले वक्त में हमारा मुल्क, हमारा प्रदेश जो एकता रखता है अनेकता में, जहाँ अलग अलग जाति हैं, धर्म है, वर्ग है, बोली है, भाषाएं हैं, इतने बड़े मुल्क को एक रखा है, अखंड रखा है। तो महात्मा गांधी की, पंडित जवाहरलाल नेहरू की, सरदार पटेल की, अबू कलाम आज़ाद की और साथ में अम्बेडकर साहब का संविधान इन्होंने रखा है। मुल्क एक रहा, अखंड रहा। चाहे इंदिरा गांधी की जान चली गई पर उन्होंने खालिस्तान नहीं बनने दिया। इंदिरा गांधी ने संस्कार भी महात्मा गांधी से लिए थे बचपन के अंदर। आप सोच सकते हैं कि महात्मा गांधी के विचारों में कितना बड़ा बल है, कोई कल्पना नहीं कर सकता। इसीलिए आज पूरा विश्व संयुक्त राष्ट्र संघ के अंदर जिस प्रकार से डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने सोनिया गांधी ने मिलकर के प्रस्ताव पास किए, हमारे विदेश मंत्री आनंद शर्मा को भेजा गया यूएन के अंदर, और यूएन ने सर्वसम्मति से प्रस्ताव पास किया था कि महात्मा गांधी 2 अक्टूबर जिनकी जन्म दिवस को पूरी दुनिया के मुल्क मनाएंगे अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। ये हमारे लिए बहुत बड़े सौभाग्य की बात थी। यही बात करता हूँ, मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ और आपका आह्वान करता हूँ कि अगर आप गांधी की भेष में बने हैं तो ये आज आपका यहाँ बैठना गांधी की वेशभूषा के अंदर, ये आपके दिल में गांधी के असूलों को, उनकी नीतियों को, उनके संदेश को, उनके जीवन को अपनाएगा और आप लोग अपने जीवन में कामयाब होंगे, मुझे पूरा यकीन है। धन्यवाद। जय हिंद। धन्यवाद।
मुख्यमंत्री Ashok Gehlot BJ central academy school के कार्यक्रम में हिस्सा लेने पहुंचे थे, संबोधित किया और इस दौरान छोटे छोटे बच्चे जो कि गांधी स्वरूप में यहां मौजूद और अपने आप में एक विश्व रिकॉर्ड बनाया गया, क्योंकि 6500 बच्चे एक साथ गांधी स्वरूप में भारत का नक्शा बनाते दिखाई दिए।
धन्यवाद माननीय मुख्यमंत्री ji. सूरज जैसे आपके बहुआयामी कार्य पाकर अपने बीच में पुलकित हैं हम आज। अब मैं डायरेक्टर सर से निवेदन करती हूँ, मिस्टर पुनीत से निवेदन करती हूँ कि वे उनका स्वागत शॉल द्वारा करें। ये सर्टिफिकेट हम रिसीव कर रहे हैं।
नाटक का मंचन भी किया गया, उसके जरिए स्वच्छता का संदेश दिया गया। आज के दौर में गांधी कितने प्रासंगिक, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने संबोधन के जरिए
ये इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स की तरफ से ये सर्टिफिकेट दिया जा रहा है डॉक्टर टाउन और सेंट्रल एकेडमी को जॉइंटली।
बच्चों को यह बताने की कोशिश की गांधी के आदर्शों की आज कितनी जरूरत, उनके सिद्धांतों की कितनी जरूरत,
Huge round of applause. We have succeeded in making the record.
और इसका श्रेय जाता है आप सब बच्चों को जो यहाँ बीच में भारत का नक्शा बना कर खड़े हैं।
ये बच्चों को समझाने की कोशिश की।
मैं अंकुर।
और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बच्चों को यह समझाने की कोशिश भी की कि गांधी की एकला चलो की जो नीति या कहें कि सिद्धांत, उसमें कितना दम था। वो कभी अकेले नहीं थे, पूरा हिंदुस्तान उनके साथ था। एक छोटा संबोधन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दिया, लेकिन उस संबोधन के जरिए दर्शाने की कोशिश की, बताने की कोशिश की कि आप जिस तरीके से गांधी स्वरूप में आज ढले हैं, उनकी जीवन दर्शन को, उनके आदर्शों को, उनके सिद्धांतों को, उनकी जीवन शैली को भी इसी अंदाज में अपनी जिंदगी में आत्मसात कर लीजिएगा, क्योंकि आज के दौर में बेहद जरूरी। और यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, 6500 बच्चे एक साथ गांधी स्वरूप में और भारत के नक्शे को दर्शाते हुए यह विश्व रिकॉर्ड कायम किया गया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि महात्मा गांधी ने संदेश दिया था कि जिंदगी में चाहे परिस्थिति कितनी ही जटिल क्यों ना हो, हमेशा सत्य के रास्ते पर चले, कभी झूठ ना बोले। इसके बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अन्य कार्यक्रमों में भी हिस्सा लेंगे। महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, अब्दुल कलाम आजाद, सरदार पटेल, भीमराव अंबेडकर की जीवनी का भी जिक्र किया गया। मेरे सहयोगी शिवप्रकाश मेरे साथ जुड़े हैं। शिवप्रकाश, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एक छोटा भाषण दिया, लेकिन बच्चों को संदेश दे दिया कि वेशभूषा के साथ महात्मा गांधी के सिद्धांतों को, बापू के आदर्शों को भी आत्मसात कर लेंगे तो फिर यह कार्यक्रम सफल हो जाएगा।
जी, निश्चित रूप से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बच्चों को यह संदेश दिया है कि वह केवल महात्मा गांधी का स्वरूप नहीं, उनके सिद्धांतों को, उनकी नीति को भी अपनाएं ताकि उनका जीवन वह जो है एक प्रेरणा बन सके। साथ ही उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सादगीपूर्ण जीवन जीने का भी उन बच्चों को संकल्प दिया है। ऊर्जा संरक्षण, वृक्षारोपण सहित कई विषयों को लेकर के बच्चों को संकल्प दिलाया है। जी,
शिवप्रकाश, अभी क्या कुछ कार्यक्रम चल रहा है, क्योंकि तस्वीरों में बहुत कुछ साफ नहीं दिखाई दे रहा। और उसके अलावा मुख्यमंत्री अब यहां से कहां के लिए रवाना होंगे?
मुख्यमंत्री यहाँ से सर्किट हाउस जाएंगे और वहाँ जन सुनवाई का कार्यक्रम है।
अभी मुख्यमंत्री कार्यकर्ताओं से मिल रहे हैं या फिर कार्यक्रम में जो मौजूद लोग थे उनसे मिल रहे हैं?
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अब यहाँ से रवाना हो रहे हैं और अब सर्किट हाउस जाने का उनका कार्यक्रम है।
जी, और स्कूल के अंदर कार्यक्रम चलता रहेगा अकेडमी के अंदर, या वो कार्यक्रम भी अब समापन हो गया है?
स्कूल का कार्यक्रम भी समाप्त हो चुका है क्योंकि जो सारे कार्यक्रम हैं वो पूरे संपन्न हो चुके हैं, तो कुछ देर बाद अब जो है यह कार्यक्रम भी संपन्न होगा। जी।
जी बिल्कुल शिवप्रकाश, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। बीजेएस सेंट्रल एकेडमी के अंदर ये कार्यक्रम चल रहा था। 6500 बच्चे महात्मा गांधी बने और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं उस वक्त की जब सेंट्रल एकेडमी में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत एंट्री कर रहे थे। सबसे पहले बापू के तीन बंदर, यानी कि न बुरा देखो, न बुरा बोलो, न बुरा सुनो। उसके बाद गांधी जी का चरखा जिसके जरिए स्वदेशी का संदेश दिया गया था और महात्मा गांधी के एक आह्वान पर विदेशी वस्तुओं की होली जला दी गई थी। उसके बाद मुख्यमंत्री जब आगे बढ़े तो फिर गांधी स्वरूप में दांडी मार्च को दर्शाया गया। और अब ये बाहर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, यहां पर स्कूली बच्चे मुख्यमंत्री से मिलते हुए। एक्सक्लूसिव तस्वीर बीजे सेंट्रल एकेडमी के बाहर की। मुख्यमंत्री यहां से सर्किट हाउस के लिए रवाना हो रहे हैं, लेकिन उससे पहले जिस तरीके का जिक्र हम कर रहे थे कि बच्चों से मुमकिन है कि वो मिले और बच्चों से मिलते हुए यकीनन कुछ समस्याएं होंगी जो मुख्यमंत्री के साथ साझा की गई है। और क्योंकि गृह जिला और मुख्यमंत्री बच्चों को लेकर काफी संवेदनशील भी हैं, तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बच्चों से मिलते हुए उनकी समस्याओं को सुनते हुए। इससे पहले जब सेंट्रल एकेडमी के अंदर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत संबोधित कर रहे थे, बच्चों से आह्वान किया गया कि आप महात्मा गांधी के उसूलों को, उनकी नीतियों को, उनके संदेशों को अपने जीवन में जरूर दर्शाएं, जरूर अपनाएं, क्योंकि आज के दौर में महात्मा गांधी के सिद्धांतों की जरूरत ज्यादा है। और अब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सेंट्रल एकेडमी से सर्किट हाउस के लिए रवाना होते हुए 2 दिवसीय दौरे पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत Jodhpur में हैं। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के मौके पर एक साल कार्यक्रम राजस्थान में रखे जाएंगे, अलग अलग कार्यक्रम होंगे। आज जो कार्यक्रम उसको नाम दिया गया मैं भी गांधी हूं, और बच्चों के जरिए पूरा संदेश भी दिया गया क्योंकि 6500 बच्चे एक साथ गांधी स्वरूप में नजर आए। मीडिया ने बात करने की कोशिश की, लेकिन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सहर्ष यहां से सर्किट हाउस के लिए निकल गए, क्योंकि सर्किट हाउस के अंदर जनसुनवाई करनी है और चूंकि मुख्यमंत्री अपने गृह जिले में पहुंचे हैं, लोगों के अंदर भी काफी रुझान और वो रुझान सर्किट हाउस में जनसुनवाई के दौरान यकीनन दिखाई भी देगा।
कल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत मेवाड़ वागड़ के दौरे पर थे, वहां पर जनसुनवाई की। आज मुख्यमंत्री अशोक गहलोत मारवाड़ के दौरे पर हैं, Jodhpur के दौरे पर हैं और यहां पर 2 दिन का कार्यक्रम है। अलग अलग कार्यक्रमों के अंदर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत शिरकत करेंगे। हर कार्यक्रम की तस्वीर हम आपको दिखाएंगे, लेकिन जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कुछ वक्त पहले की है, जब मुख्यमंत्री Ashok Gehlot central academy school पहुंचे थे, कार्यक्रम में शिरकत की थी। बच्चों को धरोहरों के संरक्षण की, जल संरक्षण की और वृक्षारोपण की शपथ दिलाई थी। प्लास्टिक का सीमित उपयोग करने का भी संकल्प मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दिलाया था। इस दौरान ऊर्जा संसाधनों के सदुपयोग की शपथ दिलाई गई थी। भारत देश को स्वच्छ और हरित भारत बनाने का संकल्प मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दिलाया था। इस दौरान बच्चों को विश्व रिकॉर्ड बनाने पर बधाई भी दी गई थी। मुख्यमंत्री ने आभार भी जताया कि ये उनका सौभाग्य कि इस तरीके के यूनिक कार्यक्रम में उनको आने का मौका मिला है।
कितनी देर से खड़े हैं बच्चे।
तो 6500 बच्चे महात्मा गांधी बने, तस्वीरें देखिए अपने आप में मनमोहक। और जब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इन तस्वीरों को देखा तो वो भी खुद को मंत्रमुग्ध होने से रोक नहीं पाए। इसके अलावा भी कई कार्यक्रमों के अंदर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत शिरकत करेंगे। यहां से वो सर्किट हाउस जा रहे हैं। सर्किट हाउस में जन सुनवाई का मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का कार्यक्रम है। इसके अलावा भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के अनेक कार्यक्रम जिन पर हमारी नजर रहेगी और हम हर कार्यक्रम की अपडेट आपको जरूर देंगे।